दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने जा रहा हूं कि भाई आप लोग Google Pay account कैसे बना सकते हो, वो भी 2024 का एक नया तरीका होने वाला है। यदि आप लोग का अभी तक Google Pay का अकाउंट नहीं बना है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को यदि आप लोग एंड तक देखते हो तो आप लोग का Google Pay का अकाउंट 100% बन जाएगा। और इस वीडियो में आप लोग को Google Pay account चालू करने का पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आप लोग से रिक्वेस्ट है भाई कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Google Pay account बनाने के लिए सिंपली आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको Google Pay account आपको देखिए यहाँ पर आपको डाउनलोड करना होगा। तो चलिए मैं आप लोग के सामने यहाँ पर अपने इस Google Pay account को भाई आप लोग के सामने लॉग आउट कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोग को सामने मैं यहाँ पर फुल प्रोसेस आपको बताऊंगा Google Pay account बनाने का। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग के सामने मेरे Google Pay account यहाँ पर साइन आउट हो गया है। सिंपली आपको अब करना क्या होगा, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे चलिए मैं अपने प्ले स्टोर के एप्लीकेशन पे चला जाता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब जैसे आप प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ऊपर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च बार का। सिंपली आपको इस पर यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको टाइप करना है भाई Google Pay. तो यहाँ पे जैसे आप Google Pay टाइप करोगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है और इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने इस Google Pay को भाई यहाँ पर इंस्टॉल कर लेता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, Google Pay को यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। अब जैसे फ्रेंड्स आप लोग का Google Pay इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर चलिए मैं आप लोग को आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि आपको आगे करना क्या होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर फाइनली Google Pay account जो है यहाँ पर इसका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया। सिंपली आपको ओपन करना है। जैसे आप ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक इंग्लिश का और यहाँ पे इंडिया। यानी कि यहाँ पे सबसे पहले लैंग्वेज दिया गया है और यहाँ पे आपको कंट्री का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप लोग जिस भी लैंग्वेज में आप लोग करना चाहते हैं, मान लीजिए आपको हिंदी आता है तो यहाँ से आप क्लिक करके ये देखिए हिंदी है, आप लोग इस हिंदी पर क्लिक करेंगे तो पूरा हिंदी में हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश भाषा को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर देखिए आपको डन का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको कंट्री का एक ऑप्शन मिलेगा कि आप किस कंट्री से हैं, यानी आपका देश कौन सा है, आप इंडिया से, इंडिया से जो भी आप है। तो भाई मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पे मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा Google Pay account चालू करने के लिए, यहाँ पे enter your phone number. Simply आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर फिलअप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर देखिए अपना फ़ोन नंबर को यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। अब जैसे फ्रेंड्स आप अपने फ़ोन नंबर को फिलअप करोगे उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। सिंपली आपको क्या करना है, इस कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए यहाँ पर जीमेल का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर कोई भी जीमेल आपको ले लेना है। तो आपको अपना एक जीमेल आईडी भाई यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने जीमेल आईडी को भाई यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ ऑलरेडी। अब यहाँ पर देखिए आपका जीमेल हो जाएगा। उसके बाद नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का। सिंपली आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर भाई एक ओटीपी आएगा और यहाँ पर देख सकते हैं आपके उस ओटीपी से यहाँ पे साइन अप हो जाएगा। आपको नंबर को यहाँ पे वेरीफाई करते हैं Google pay वाले। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर मेरा वेरीफाई का प्रोसेस चल रहा है। अब जैसे यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा आप लोग देख रहे हैं कि मेरा Google pay का अकाउंट जो था वो वेरीफाई हो गया मेरे फ़ोन नंबर से। अब यहाँ पर देखिए आपको बैंक का एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पर लिखा गया है भाई मेरा यहाँ पे इनएक्टिव है। तो आपको यहाँ पर अपने Google pay में अपने बैंक अकाउंट को एक्टिव करना होता है। आपके अकाउंट में आपका जो भी बैंक हो उसको आपको सर्च कर लेना है। आप यूनियन बैंक कुछ भी आपका बैंक होगा उसको आपको सर्च कर लेना है। अब जैसे आप लोग उसको सर्च करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेट my account. Simply आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके देखिए यहाँ पर नंबर पर बैंक की तरफ से वेरीफाई किया जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से वेरीफाई वेरीफाई का ऑप्शन चलेगा। अब जैसे ये वेरीफाई हो जाएगा तो आप लोग के सामने देखिए यहाँ पे डन का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन आएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब सेटिंग यूपीआई नंबर आपका चालू हो गया है। अब यहाँ पर आपको पिन डालना होता है। जैसे आपका चार डिजिट का एटीएम पिन नहीं होता है, उसी तरीके से आप लोग यहाँ पर सिक्स डिजिट का कर सकते हैं। देखिए लिंक यूपीआई नंबर इतना Google pay, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे सिंपली आपको यहाँ पर गो इट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपको यही रखना है, आपका स्क्रीन लॉक की पिन आपको डालना है। तो मैं यहाँ पर पिन को प्रेफर करता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। अब देखिए यहाँ पर मेरा पिन आ गया है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने पिन को भाई फिलअप कर लेता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पर अपने पिन को भाई फिलअप किया तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा Google pay का अकाउंट यहाँ पर बन गया है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप लोग भाई Google Pay account आप लोग बना सकते हो और यहाँ पर अब आप लोग स्कैन करके भाई किसी को यहाँ पर आप पैसे भी भेज सकते हो। तो दोस्तों ये प्रोसेस था आपको Google Pay account बनाना। सो फ्रेंड्स उम्मीद करूंगा कि आज की वीडियो देखने के बाद आप लोग का Google Pay का अकाउंट हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलता है ऐसे किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।